अस्सलाम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा दोस्तों फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर आ रही है कतर से, साथियों कल के दिन मैंने ये आपको बताया था कि अमेरिका के टेक्सास शहर में लगभग तेरह से चौदह बच्चे जो है वो मारे गए थे मारे गए थे। मारने का रीज़न दोस्तों आपको मैंने बताया था कि किसी लड़के के द्वारा अठारह साल जिनकी उम्र थी वो अचानक फायरिंग करने लगा, जिसकी वजह से लगभग तेरह से चौदह बच्चे मारे गए और एक टीचर भी मारी गई थी। तो दोस्तों इसको लेकर कतर की तरफ से कल के दिन वहाँ पे रिग्रेट किया गया, यानी दोस्तों दुख को व्यक्त किया गया। खास तौर पे कतर के आमिर की तरफ से उनसे यूएस में बातचीत की गई और उनके दुख को व्यक्त किया गया। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों बताना चाहूँगा बताना चाहूँगा आपको, कतर मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है कि कतर में दोस्तों 2022 जो फीफा वर्ल्ड कप होने वाला है तो उसको लेकर दोस्तों स्पेशल नंबर वहाँ पे जारी किया गया था, आपको पता होगा, जिसकी वहाँ पे ऑक्शन लगाई जाती है। तो वहाँ पे हर साल लग, ये दोस्तों नंबर वहाँ पे जारी किया जाता है, जिसका अलग से रेट लगाई जाती है, बोली लगाई जाती है, जिसको जो ज़्यादा रेट लगाता है उसको वो नंबर दिया जाता है। तो साथियों ये जून के महीने में ये स्टार्ट हो जाएगा और ये स्पेशल लोग एक तरह का दोस्तों नंबर होगा, यानी खास नंबर होगा। तो जो लोग भी ऑक्शन में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो मेट्राज टू एप्लीकेशन में, सॉरी एतराज़ एप्लीकेशन में इस ऑप्शन आप लगा सकते हैं, वहाँ से भी अपने ऑप्शन को लगा सकते हैं। यदि कोई नंबर आपको पसंद आता है तो नंबर गाड़ी के लिए आप नंबर को ले सकते हैं। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो भी बहुत ही बड़ी खबर है साथियों। साथियों बत आपको मैंने कुछ दिन पहले ये बताया था कि यूएई गवर्नमेंट की तरफ से, यानी दुबई गवर्नमेंट की तरफ से एक जून से जितने भी वहाँ पे लोग जो इस्तेमाल करते हैं प्लास्टिक वगैरह को, तो प्लास्टिक वगैरह को पूरी तरह से वहाँ पे प्रतिबंध लगाने का अनाउंसमेंट किया गया था। यानी एक जून से यूएई यूएई में किसी भी शहर में प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों ये कतर गवर्नमेंट की तरफ से कैबिनेट में भी एक अप्रूवल अप्रूव किया गया है कि बहुत ही जल्दी वहाँ पे single use of plastic bag जो है वहाँ कतर में भी पूरी तरह से वहाँ पे बैन कर दिया जाएगा और कतर में भी अब प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं लोगों को लोगों को करने दिया जाएगा। तो ये दोस्तों कब से बैन किया जाएगा इसके बारे में कोई अपडेट अभी फिलहाल अभी नहीं दी गई है, पर बहुत ही जल्दी साथियों ये बिल जो है वो पास हो जाएगा और लोग लोग वहाँ पे प्लास्टिक वगैरह का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों पहले यूएई गवर्नमेंट की तरफ से ये फैसला लिया गया, अब दोस्तों दूसरे नंबर पे कतर गवर्नमेंट ने भी ये फैसला ले लिया गया है कि प्लास्टिक को पूरी तरह से कतर में बैन कर दिया जाएगा। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है साथियों वो यूएई और कतर फ्लाइट को लेकर आ रही है। तो साथियों बताना चाहूँगा आपको फीफा वर्ल्ड कप आप लोगों को पता है कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 होने वाला है, जिसको लेकर एक अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है कि कतर और यूएई की फ़्लाइट की टिकट जो है वो लगभग 1900% की वृद्धि देखने को मिलेगी फीफा वर्ल्ड कप मैच के दौरान। अब ऐसा दोस्तों इसलिए अंदाज़ा लगाया जा रहा है क्योंकि दुबई के बहुत सारे लोग जो हैं उनके टिकट को, फीफा वर्ल्ड कप के टिकट को खरीदे हैं, यानी मैच वगैरह की टिकट को, जिसके वजह से वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा लोग आना जाना करेंगे, जिसके वजह से लगभग 1900% बढ़ने की उम्मीद जताई जा रही है। अब चलते हैं साथियों अगली खबर की ओर, जान लेते हैं अगली खबर क्या आ रही है।
अगली खबर की साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो बहुत ही बड़ी खबर है साथियों। खबर ये है कि इंडिया के जो ऑनरेबल वाइस प्रेसिडेंट हैं वो कतर 4 से 7 जून तक वहाँ पे रहेंगे। यानी दोस्तों 4 तारीख को, 4 जून को फ्लाइट उनकी लैंड करेगी कतर में और 7 जून तक लगभग वो रहने वाले हैं। तो बहुत ही जल्दी जो है विजिट करने वाले हैं जो इंडिया के जो प्रेसिडेंट है, ऑनरेबल प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, वो कतर विजिट करेंगे 4 तारीख को और लगभग ये सात जून तक, सात जून तक वहाँ पे वो रहने वाले हैं और अलग-अलग मुद्दों पे दोनों देशों के बीच में बातचीत की जाएगी। अब चलते हैं साथियों अगली खबर की ओर। एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, यदि कोई भी मन में आपके सवाल हो, कोई जानकारी चाहते हो फ्लाइट या वीज़ा या टिकट किसी के बारे में, तो मुझे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं कोशिश करूंगा आप लोगों को सवालों का जवाब देने के लिए। तो अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो साथियों आ रही है ticket go on sale for winner ticket FIFA World Cup. तो दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप की टिकट जो है वो अहमद बिन अली स्टेडियम का टिकट की सेलिंग जो है वो स्टार्ट हो चुका है और ये 30 कतरी रियाल से स्टार्ट होगा। तो ये 7 जून से लेकर 13 जून तक दोस्तों ये टिकट मिलने वाली है। तो जो लोग भी खरीदना चाहते हैं टिकट जाकर खरीद सकते हैं। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।